Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग हमारे previous year question paper of UPPCL JE Electrical का पार्ट 2 डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर 51 टू 100 क्वेश्चंस हम लोग इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। सिमिलरली हमने पार्ट 1 में भी इसी तरीके से पहले 50 क्वेश्चंस को हमने डिस्कस किया था। वो अगर आपने नहीं देखा होगा तो यहाँ पे आई बटन पे मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ, आप उसको जाके देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for SSC and UPPCL JE as well. Okay, so चलिए सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर ड्यू। ध्यान में रखिएगा 27 अगस्त 2018 का पेपर में है ये, हम लोग इसमें के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं और आज के सेशन में हम लोग हमारे 50 क्वेश्चन के साथ इस सेशन को एंड करेंगे और नेक्स्ट सेशन में जो रिमेनिंग 50 क्वेश्चन है उसके साथ कंप्लीट करेंगे, सो that हमारे तीन पार्ट्स में UPPCL JE 2018 का जो पेपर है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर ड्यू। देखिए प्रीवियस सेशन में मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, how many grids were there before one nation one grid one frequency. One nation one grid one frequency के पहले हमारे पास कितनी ग्रिड्स थी, ठीक है, तो हमारे पास थी यहाँ पे 5 ग्रिड्स, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। और सबसे पहले मुझे करेक्ट आंसर दिया, उनका नाम है Shashanka Saikia and Baburao Gawande. So shout out to you guys. और अगर आप भी चाहते हो कि मैं आपका नाम मेरे नेक्स्ट सेशन में लूँ तो आपको इस सेशन को कंप्लीट एंड तक देखना है। सेशन के एंड में जो भी मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है उसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो रह गए दो ऐसे पर्सन्स, उनका मैं नाम मेरे नेक्स्ट सेशन में लूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ आपको कि सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 का मैंने रिसेंटली सेशन अपलोड किया, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल सेशन है, ठीक है। ये एक सेशन और आई, आई रूल्स 1956 का जो एक सेशन था वो भी एक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, ठीक है। ये एक रिसेंटली सेशन अपलोडेड है, जिसको यहाँ पे आई बटन पे मैं लिंक कर देता हूँ, आप जिसको जाके देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। इसमें हमने one nation one grid one frequency का भी कंसेप्ट हमने उसमें डिस्कस किया है। ये कंसेप्ट सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। तो आई आपको इसको जाके देखेंगे, ठीक है। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं with our very first question. सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, how much power will be a 3 ohms resistance with electric current of 2 amperes dissipate. काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन पूछा है उन्होंने कि एक 3 ओम का रेजिस्टेंस है हमारे पास, उसमें से करंट जा रहा है 3 एम्पियर्स, ओके, ये 3 ओम्स का रेजिस्टेंस है, तो कितना पावर डिसिपेट होगा। पावर डिसिपेट होना मतलब क्या होगा कि रेजिस्टेंस में आपको पता है जब पावर डिसिपेट होता है वो कन्वर्ट होता है in the form of heat, तो एज अ हीट करके डिसिपेट होता है एटमॉस्फेयर में, ओके। तो that means हमने इसमें से करंट फ्लो कर रहे हैं और यहाँ पे कुछ रेजिस्टेंस है, तो पावर डिसिपेशन हम लोग कैसे निकालते हैं, आई स्क्वायर आर, या फिर हमारे पास एक फॉर्मूला है वी स्क्वायर अपॉन are. ये हमारे पास दो फॉर्मूला है। यहाँ पे हमारे पास क्या क्या गिवन है, करंट और रेजिस्टेंस गिवन है। सिमिलरली हम लोग यहाँ पे पुट कर लेते हैं उसकी वैल्यूज। करंट कितना है, 3 एम्पियर्स, 3 स्क्वायर कितना हो जाएगा, करंट है यहाँ पे हमारे पास 2 एम्पियर, सॉरी 2 स्क्वायर इंटू हमारे पास रेजिस्टेंस कितना है 3, यहाँ पे 2 एम्पियर चाहिए था, ठीक है, 2 स्क्वायर इंटू 3 ओम्स, ठीक है, तो 2 square 4 into 3 which is 12 watt, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है।
Option A will be correct answer. Simple है, पावर डिसिपेशन पूछा है, अगर यहाँ पे वोल्टेज गिवन रहता तो भी आप निकाल सकते थे वी स्क्वायर बाय आर लगा के। Insulation resistance of insulating material should be, insulation resistance जो है इंसुलेटिंग मटेरियल का कितना होना चाहिए, हाई, जीरो, वन या फिर लो। तो ऑब्वियसली बात है जो ये हमारा कंडक्टर है इसके आउटर का कवरिंग जो रहता है जिसको हम लोग इंसुलेशन कहते हैं, सो that ये प्रोटेक्ट कर सके इसके मैकेनिकल डैमेजेस को, और साथ ही साथ जो एडजेसेंट यहाँ पे कंडक्टर्स है उसको इंटरफेरेंस होने से, ठीक है, क्योंकि लाइव टू लाइव टच हो जाएगी और वहाँ पे कुछ फॉल्ट का फिनोमिना भी हो सकता है, ठीक है। तो इसका जो रेजिस्टेंस है वो हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, it should be always high. देखते हैं हमारा next question, the resistance of a metallic conductor is inversely proportional to, resistance of a metallic conductor is inversely proportional to its cross sectional area of the conductor. R is equals to rho L by A. Resistance जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, R is inversely proportional to 1 by A. Okay, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। रो क्या होता है? रो होता है रेजिस्टिविटी ऑफ द मटेरियल, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, 1 coulomb of electrical charge is contributed by how many electrons. एक कूलम्ब ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा one coulomb of one coulomb of electrical charge is equals to 0.625 into ten power nineteen. Okay, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, point six two five into ten power nineteen. इसको आप six point two five into ten power eighteen भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी होगी कि पावर कन्वर्जन उसी के साथ में। तो हम लोग इसको कैसे निकालते हैं, यही क्यों आता है, तो ध्यान में रखिएगा charge of one, one electron कितना होता है, वो होता है one point six into ten to power minus nineteen, ठीक है। अगर इसको हम लोग एक कूलम इलेक्ट्रिकल चार्ज को करते हैं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, one upon one point six into ten to power minus nineteen, okay, which is zero point six two five into ten to power nineteen, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा 1 coulomb of electrical charge is contributed by how many electrons, it is point six two five into ten to power nineteen electrons. देखते हैं हमारा next question, Thevenin's theorem reduce two terminal network to a one terminal network, current generator in parallel with the impedance, voltage generator in series with the impedance, combination of current and voltage generator. ध्यान में रखिएगा थेवेनिन्स थ्योरम में हम लोग एक वीटीएच और आरटीएच निकालते हैं। थेवेनिन्स थ्योरम में हम लोग क्या करते हैं, any two terminal bilateral linear DC circuit can be replaced by an equivalent circuit consisting of a voltage source and a series resistor. ध्यान में रखिएगा एक नेटवर्क हम लोग एक वोल्टेज सोर्स और एक सीरीज रेजिस्टेंस में हम लोग कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये हो गया हमारा वीटीएच, ये हो गया हमारा आरटीएच और ये हो गया हमारा यहाँ पे लोड आरएल। ओके, सिमिलरली अगर नॉर्टन का थ्योरम पूछा जाए तो ध्यान में रखिएगा जैसे यहाँ पे सीरीज में, तो उस केस में हम लोग जैसे आईएससी निकालते हैं और उसके पैरेलल में हम लोग रेजिस्टेंस लगाते हैं आरटीएच एंड then यहाँ पे लोड रेजिस्टेंस आरएल। ये हो गया नॉर्टन का।
और ये हो गया हमारा थेवेनिन्स का, ठीक है। तो Thevenin's theorem reduces the two terminal network to a voltage generator in series with the impedance. Simple सा क्वेश्चन था। देखते हैं हमारा next question. Three resistance of a six ohms are connected in parallel, so what will be the equivalent resistance. अगर तीन इक्वल रेजिस्टेंस है छः ओम्स के पैरेलल में कनेक्टेड है, कुछ इस तरीके से, जैसे ये फर्स्ट रेजिस्टेंस हो गया, ये सेकंड, ये थर्ड रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, तीनों भी सिक्स ओम्स के है। ओके, तो इसको अगर हम लोग पैरेलल इक्विवेलेंट सर्किट निकालना होगा तो कुछ इसके ऐसे अगर कंडीशन होगी तो सारे रेजिस्टेंस अगर इक्वल वैल्यूज के है तो जितने नंबर ऑफ रेजिस्टेंस कनेक्टेड है उससे डिवाइड कर देगा, सिंपल आपको उसका आंसर आ जाएगा। या फिर आपको ऐसा भी करना पड़ेगा six into six upon six plus six ये ब्रांच का, then आपको सिक्स को फिर से करोगे इसके साथ पैरेलल, तो उससे करने से बेटर है आप कि सिंपल सिक्स को आप कितने रेजिस्टेंस कनेक्टेड है थ्री, इसे डिवाइड कर दो, आपका आंसर करेक्ट आ जाएगा, सेम आ जाएगा, ठीक है, विच इज टू ओम्स। आप इसको क्रॉस वेरीफाई भी करके देख सकते हो सॉल्व करके, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, complete the cell reaction on the negative electrode for the lead acid battery. यहाँ पे नेगेटिव इलेक्ट्रोड पे सेल रिएक्शन को हमें इसका करेक्ट आंसर देना था, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है मैं अभी बता देता हूँ। ये कंप्लीटली केमिकल रिएक्शंस पे डिपेंडेंट क्वेश्चंस है, ठीक है। ये इस टाइप के क्वेश्चंस आपको एस एस सी जे में काफ़ी कम बार देखने को मिल सकते हैं। हालांकि ये जो पेपर है UPPCL JE का दो हज़ार अठारह का स्पेशली मैंने यहाँ पे देखा कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे केमिकल रिएक्शंस के जो बैटरी चार्जिंग डिस्चार्जिंग के क्वेश्चन है ये आपको देखने को मिले हैं, ठीक है। इसका एक यहाँ पे क्वेश्चन भी था जहाँ पे ऐसा लिखा था discharge and charge, okay, P B plus H two S O four, okay, ये कंप्लीट क्वेश्चन है इसमें, तो इसका करेक्ट आंसर है option A, P B S O four plus twice H plus twice E, okay, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, ध्यान में रखिएगा। The next question is when a circuit element is called an open circuit. हमारा सर्किट एलिमेंट कब हम लोग ओपन सर्किट करके कहते हैं, ये क्वेश्चन मैं आपको एज अ होमवर्क करके भी पूछा था, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर है option A, when the current flowing through it is zero. जब हमारा करंट उस सर्किट में से जीरो फ्लो होता है तो हम लोग उसको कहते हैं ओपन सर्किट है, ठीक है। अगर हमारा करंट उसमें से फ्लो हो रहा है तो that mean short circuit है, that means complete जो रेजिस्टेंस वो जो सर्किट है वो कंप्लीटेड है, ओके। तो उसमें से अगर करंट ही फ्लो नहीं हो रहा है तो वो सर्किट ओपन है। Option A will be correct answer in this case. देखते हैं हमारा next question, what is the unit of electrical conductance. Electrical conductance का यूनिट क्या होता है? यहाँ पे आप ऑप्शन देख के भी इसको एलिमिनेट कर सकते हो, लक्स, सीमेंस, फैराड, ओम्स। तो यहाँ पे लक्स तो एक एलिमिनेशन से रिलेटेड ये है, इसका यूनिट है, सीमेंस भी इसका करेक्ट, सीमेंस इसका करेक्ट आंसर है, फैराड कैपेसिटेंस से रिलेटेड है, ओम्स रेजिस्टेंस से रिलेटेड है। तो यहाँ पे कंडक्टेंस का हमारे पास पूछा है तो कंडक्टेंस क्या होता है, G is equals to one by R. Resistance क्या है, वैल्यू कहता है ओम्स में, ठीक है। तो हम लोग इसको सीमेंस में मेजर करते हैं, वन बाय सीमेंस को आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं वन बाय ओम्स करके, ठीक है। रेजिस्टेंस का अपोजिट, अपोजिट होता है कंडक्टर्स। ये क्या करता है, हमें हमारे कंडक्टर में से इजीली करंट फ्लो होने के लिए मदद करता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। देखते हैं next question. In the diagram below what is the current in the three ohms resistance. हमें तीन ओम रेजिस्टेंस में से यहाँ पे करंट फाइंड आउट करना है, ठीक है। ध्यान में रखिएगा इस टाइप का सर्किट्स को आपको सबसे पहले एनालाइज करना होता है कि किस टाइप से हम लोग इसको रिड्यूस कर सके। तो इस केस में आप लोग देख सकते हो ये टू ओम्स, फाइव ओम्स और सिक्स ओम्स का जो रेजिस्टेंस है ये है डेल्टा में कनेक्टेड, ठीक है। तो डेल्टा टू हम लोग कुछ इस तरीके से भी आप लोग इस, इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अगर ये आप सर्किट को है इस लूप को, ठीक है, कुछ इस तरीके से भी हो गया, सिक्स ओम्स, टू ओम्स और फाइव ओम्स, ओके। इस केस में आप यहाँ पे थ्री ओम्स का एक यहाँ पे लगा सकते हैं, दूसरा यहाँ पे प्लस कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो इस नेटवर्क को, that means ये नेटवर्क को आप लोग रिड्यूस करोगे तो डेल्टा टू स्टार कन्वर्जन मैंने ऑलरेडी बताया है आपको। इसको सॉल्व करोगे, अभी हम लोग इसको कंप्लीट सॉल्व नहीं करते, यहाँ पे उसकी जो वैल्यूज आ जाएंगी कुछ ये सर्किट इस तरीके से रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। आप इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो आपके एंड पे, ओके। कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ठीक है। Then हमारा फिर यहाँ पे जो इसको सॉल्व करने के बाद यहाँ पे तीन ओम और चार ओम का रेजिस्टेंस आएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। Then हमारा ये यहाँ पे वन ओम का रेजिस्टेंस है, ये वन ओम का रेजिस्टेंस है, और यहाँ पे हमने सर्किट को कंप्लीट कर दिया with a nine volt battery, okay, nine volt का। तो इस केस में जो वैल्यूज़ आती है मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, आपको वैल्यूज़ क्रॉस वेरीफाई करना है। मैं ऐसा नहीं कि आप जल्दी सॉल्व कर रहा हो तो आप छोड़ रहे हो, आपको भी इसको वेरीफाई करना है। टेन बाय थर्टीन ओम्स, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेल्व बाय थर्टीन ओम्स, इसका जो वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा थर्टी बाय थर्टीन ओम्स। और इस केस में हमारे पास थ्री ओम्स का रेजिस्टेंस ये ऑलरेडी गिवन है और ये हमारा फोर ओम्स का रेजिस्टेंस ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है, ठीक है, प्लस ये वन ओम्स का। हमारे पास वन ओम के थ्री ओम्स के रेजिस्टेंस में से हमें करंट फाइंड आउट करना है, यही हमारा फाइनल टारगेट है इस चीज़ में, ठीक है। तो हम लोग इसको और रिड्यूस करेंगे। रिड्यूस कैसे करेंगे, thirty by thirteen ohms plus four ohms का ये सीरीज में आप रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, सेम ये लूप सीरीज में कनेक्टेड है, ओके। आप देख सकते हो यहाँ पे इस केस में। और ये जो टेन बाय थर्टीन ओम्स का रेजिस्टेंस है ये इसके कंप्लीट इस ब्रांच के सीरीज में कनेक्टेड है। तो इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको कुछ इस तरीके के देखने को मिल सकता है कि ये जो ऊपर का लूप है प्लस ये नीचे का लूप है, ठीक है। आप इसको एज अ पैरेलल में भी ले सकते हो दोनों भी, क्योंकि ये सेम टर्मिनल पे कनेक्टेड है, ठीक है, दोनों भी इसकी स्टार्टिंग और एंड पॉइंट इसको कनेक्टेड है। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से एक सर्किट मिलेगा। ये हो गया हमारा टेन बाय थर्टीन ओम्स का, ठीक है। ये हो गया हमारा दूसरा, इसमें कितना वैल्यू आ जाएगा, इसको अगर सॉल्व करते तो ध्यान में रखिएगा two point four one nine ohms resistance आता है, ये आपको क्रॉस वेरीफाई करना है। देन हमारा ये लास्ट का जो है वन ओम, क्योंकि इस टाइप के जो क्वेश्चन है हमने काफ़ी बार कर लिए है, ठीक है। और यहाँ पे आ गया हमारा नाइन वोल्ट का एक बैटरी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, अगर आप लोग इसको कम्प्लीटली सॉल्व करते तो इस लूप में से आपको करंट डिवीजन रूल या फिर आप लोग तो इससे तो आपको सबसे पहले मेन करंट फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है, जो नाइन वोल्ट से हम लोग कंप्लीट एक आई मेन करंट है उसको हम लोग निकाल देंगे, ठीक है। तो इसमें इस केस में क्या आ जाएगा, I will be nine upon ये सारे रेजिस्टेंस को आप लोग डिवाइड करते हैं, which is ten by thirteen plus two point four one nine plus one which will be equals to two point one four nine. देखिए मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, एग्जामिनेशन में आपको इस टाइप के अप्रोच नहीं रखनी है, आपको ओवरऑल जैसे वैल्यूज है इसको उसको आपको कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे अगर क्लोज वैल्यूज़ नहीं है तो आपको एक on an average value rough values भी लेके आप उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनेशन में ऑलरेडी टाइम कम रहता है और प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में आपको इस टाइप के क्वेश्चन जल्दी से जल्दी सॉल्व करने पड़ते हैं, ठीक है। तो उसका करंट ओके, तो अभी हमने यहाँ पे मेन करंट की वैल्यू निकाल ली है, ठीक है, जो है हमारा आई। ओके, अगर इस केस में अगर हम लोग यहाँ पे ये I current मानते हैं, ये हमारा अगर इसमें कलर चेंज कर देते हैं, यहाँ से जो करंट फ्लो हो रहा है ये I one मानते हैं, और ये इस करंट में इस लूप में हमारा करंट अगर हम लोग आई टू कंसिडर करते हैं, ठीक है, ये I one हो गया और ये आई टू, ठीक है। तो आपको मैं आपको बता देता हूँ, इस केस में ये parallel law of parallel rule यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसमें करंट डिवीजन फार्मूला भी हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आई की है वैल्यू सबसे पहले हम यहाँ पे अच्छे से लिख लेते हैं, which will be equal to two point one four nine amperes. Okay, इस केस में अगर हम लोग को I one value आपको निकालना होगा तो इसका जो अपोजिट रेजिस्टेंस है वो आपको लेना पड़ेगा। मैं आपको अच्छे से एक बार उसको फिर से ड्रॉ कर देता हूँ एक लूप में, ठीक है। ये हो गया हमारा टेन बाय थर्टीन ओम। देखिए मैं आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान से चीज़ें बताता हूँ, अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। सो ये सेशन आपके लिए होता है, अगर आप नहीं समझ पाओगे तो कोई उसका मतलब नहीं रहेगा, इसलिए आपको ध्यान से सेशन को देखना है। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा, ठीक है। ये हो गया इसका रेजिस्टेंस थर्टी बाय थर्टीन और ये हो गया इसका फोर ओम्स का रेजिस्टेंस। इस केस में आपको ध्यान में रखना होगा, हमारे पास मेन करंट तो आ गया, यहाँ पे ये जो I current है ये तो हमारे पास आ गया जो कि आया two point one four nine, okay. और यहाँ पे हमें ये I one निकालना है, ये I one इसमें से भी फ्लो हो रहा है, that means हमें थ्री ओम में से करंट निकालना है, और यहाँ पे ये आई टू हो गया, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग करंट डिवीजन फार्मूला अप्लाई करते तो I one will be equals to, अगर इसमें से करंट निकालना है तो हमें ये जो आउट दूसरा जो लिंक है यहाँ पे रेजिस्टेंस का, उसका हमें पहले रेजिस्टेंस लेना पड़ेगा। तो उसका रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना आता है, वो आता है सिक्स पॉइंट थ्री वन। इसको अगर सॉल्व करते हो थर्टी बाय थर्टीन प्लस ये जो सीरीज में फोर ओम्स तो आता है सिक्स पॉइंट थ्री वन। इसका रेजिस्टेंस अपॉन टोटल रेजिस्टेंस, इस कंप्लीट एक जो ब्रांच आई है पैरेलल ये प्लस ये, इसका कंप्लीट एक आपको रेजिस्टेंस, तो उसका वैल्यू आता है थ्री पॉइंट nine two three plus six point three one. ध्यान में देखिएगा यहाँ पे 3 ओम्स का रेजिस्टेंस है प्लस यहाँ पे twelve by thirteen, that means twelve by thirteen है तो ऑब्वियसली वैल्यू उसकी एक से कम ही आने वाली है, ठीक है। That means three point nine two three से भी आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो। इंटू टोटल करंट कितना है हमारे पास 2.149। इसको आप अगर रफली सॉल्व करते हो तो you will get 1.325 amperes will be our final answer, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ध्यान में रखिएगा, सिंपल सा क्वेश्चन था बट यहाँ पे कैलकुलेशंस उसके ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड थे। मैं ऐसा अज्यूम करता हूँ कि आपको जो कैलकुलेशंस दिए जाएंगे अभी के इस साल में या फिर आने वाले आने वाले जो एग्जामिनेशन होंगे तो वहाँ पे आपको उसका ये जो वैल्यूज़ रहेंगे वो डुएबल रहेंगे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो that means आप लोग एक कंप्लीट डिसेम फ्रैक्शंस में ना जाते हुए आप नॉर्मल वैल्यूज़ को आप लेके सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at at 0 degree Celsius a copper sample has resistance of 4 milliohms and resistance has a temperature coefficient of 1 by 324.5 per degree centigrade. Find its resistance at 70 degree centigrade. एक हमारे पास कॉपर का सैंपल है, कॉपर का वायर है, उसका जो रेजिस्टेंस है वो 4 मिली ओम्स है और उसका रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट कितना है हमारा, वो है हमारा 1 by two thirty four point five per degree centigrade. तो हमें उसका जो रेजिस्टेंस है वो निकालना है 70 डिग्री सेल्सियस पे, ध्यान में रखिएगा। तो इसको अब हम लोग सॉल्व करते हैं तो हमारे पास are not का वैल्यू कितना गिवन है। इस टाइप के जो क्वेश्चन है ये काफ़ी दो तीन बार एक एग्जामिनेशन में देखने को मिले हैं यूपीपीसीएल के प्रीवियस सेशन में भी मैंने आपको इस टाइप का क्वेश्चन एक्सप्लेन किया था। Are not का वैल्यू हमारे पास 4 मिली ओम्स है, ठीक है। और हमारे पास ध्यान में रखिएगा आर टी करके एक फॉर्मूला होता है जो हम लोग लिखते हैं resistance of a conductor changes when the temperature of that conductor changes. ध्यान में रखिएगा जैसा हमारा रेजिस्टेंस चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज होता है, वैसे हमारा रेजिस्टेंस चेंज होता है कंडक्टर का, उसी को हम लोग कहते हैं टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। मैंने अभी रिसेंटली एनटीसी वर्सेस पीटीसी में भी ये चीज़ें आपको एक्सप्लेन की है, ध्यान में रखिएगा। R T will be equals to R naught in bracket 1 plus alpha del T, okay. तो इस केस में are not क्या हो जाएगा, resistance of a conductor before temperature changes, ठीक है। That means हमारा कितना था before temperature change, 4 milliohms. Alpha क्या है हमारा, ये अल्फा जो है हमारा वो है टेम्परेचर कोएफिशिएंट, और डेल टी क्या है हमारा, ये final temperature minus initial temperature का ये जो चेंज हुआ है वो है, ठीक है। तो अल्फा हम लोग निकालेंगे, which will be equals to 1 upon two thirty four point five per degree centigrade, ये हमारे पास गिवन है, ओके। और डेल टी कितना हो जाएगा, जो हमारा final minus initial temperature, which is final कितना था, फाइनल था हमारे पास 70 degree Celsius, 70 degree Celsius minus initial कितना है 0 डिग्री सेल्सियस, तो डेल टी का वैल्यू हो जाएगा 70 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज अगर आप इस फॉर्मूले में पुट करते हो तो you will get R T S, okay, R T will be equals to R naught जो कि हमारे पास आया है 4 milliohms in bracket 1 plus 1 upon 234.5 into 70। इसको आप लोगों को सॉल्व करना है और इसका वैल्यू आ जाएगा आर टी का, वो आ जाएगा 5.19 milli ohms. That means 70 degree Celsius पे इसका जो रेजिस्टेंस है वो रहेगा 5.19 ओम्स, ध्यान में रखिएगा। इस केस में क्या हो रहा है, ओके, आप देख सकते हैं फाइनल रेजिस्टेंस जो है हमारा वो ज़्यादा है as compare to initial resistance, ठीक है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो प्योर मेटल का टेम्परेचर कोएफिशिएंट रहता है वो रहता है PTC, that means positive temperature coefficient. अगर उसका टेम्परेचर बढ़ता है तो उसका रेजिस्टेंस भी बढ़ता है, ध्यान में रखिएगा। तो इस केस में हमारा टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे कितना था, वो था हमारा 4 मिली ओम्स, बट जैसे टेम्परेचर बढ़ा 70 डिग्री सेल्सियस तो हमारे पास फाइनल वैल्यू कितना है 5.19 मिली ओम्स का यहाँ पे रेजिस्टेंस चेंज हो गया। That means अगर हम लोग इसको 4 से माइनस करते हैं तो हमारे पास 1.19 मिली ओम्स का रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा और बढ़ गया जब हमारा टेम्परेचर 70 डिग्री सेंटीग्रेड पे है। यही कंसेप्ट को ध्यान में रख के इस सेशन का जो एंड में मैंने क्वेश्चन लिया है वो का, काफ़ी अच्छा एक एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है, एक नॉर्मल लॉजिकल क्वेश्चन है, उसको मैंने फ्रेम किया है। ओके, तो उस क्वेश्चन को आपको ध्यान में रखना होगा और इस क्वेश्चन में भी आपको कुछ ना कुछ उसका हिंट मिल जाएगा, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन बी, ध्यान में रखिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन था, टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस का भी क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, what is the potential difference an energy source that provides 75 millijoules of energy for a flow of each microcoulomb of charge। हमारे पास कितना पोटेंशियल डिफरेंस मिलता है, ठीक है, जो हमारे एक हमारे पास एनर्जी सोर्स है 75 मिलीजूल्स का एक माइक्रोकूलम ऑफ चार्ज फ्लो होने के बाद में, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखने का energy of a capacitor is given by E is equals to Q Q into V, ठीक है। तो E का हमारे पास वैल्यू क्यों है 75 मिलीजूल्स, ओके। Q क्या है हमारे पास, Q है 1 माइक्रोफैराड, ओके। और हम लोग अगर वोल्टेज निकालते हैं तो V will be equals to E by Q, correct. तो E कितना है 75 into ten raised power minus three milli है तो, ओके। और यहाँ पे 1 माइक्रोफैराड का है, यहाँ पे 1 माइक्रोकूलम ऑफ चार्ज पूछा है तो 1 into ten raised power minus six करते हैं तो you will get 75, ये माइनस थ्री आ जाएगा यहाँ पे, तो ये माइनस थ्री न्यूमरेटर में जाएगा तो इंटू टेन रेस्ट पावर थ्री हो जाएगा। इस केस में 75 एज इट इज रहेगा, into ten raised power three ohms, ten raised power three यहाँ पे वोल्ट आ जाएगा। दैट मीन्स हमारे पास 75 के वी इसका इसका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। ध्यान में रखिएगा option C will be correct answer. इस केस में आप देख सकते हो कि जो आपको वैल्यूज गिवन है ये डुएबल है। अगर आपको एक फॉर्मूला याद है E is equals to Q into V, तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो, ध्यान में रखिएगा। बट इन दिस केस यहाँ पे एक भी नहीं चीज़ नोट करने वाली है, यहाँ पे 7.5 वोल्ट्स, 750 वोल्ट्स, ये सारे सिमिलर वैल्यूज यहाँ पे गिवन है, तो आपको डेसिमल वैल्यूज एक जो फ्रैक्शंस कन्वर्ट कन्वर्जन प्लस यहाँ पे जो पावर कन्वर्जन रहता है, किलोम्स, माइक्रोम्स, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है while solving this question. Okay, अगर आपको सेशन पसंद आ रहा होगा तो इस सेशन को लाइक करें और आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करें। अगर आपने नए, अगर आप इस सेशन, इस चैनल पर नए हो तो आप Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब करें सो that आपको टाइमली अपडेट्स मिलते रहे। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। The state of charging of a battery is defined as, state of a battery, state of a charging of a battery is defined as available percentage of its capacity relative to capacity when fully charged. ये इसका स्टेटमेंट करेक्ट आंसर है। State of a charging of a battery हम लोग ऐसे डिफाइन करते हैं, जितना अवेलेबल परसेंटेज है उसका capacity related to capacity when fully charge, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं उसकी स्टेट कितनी है। हमारे पास कितना एक हंड्रेड परसेंट चार्जिंग है, एक उसका बैटरी का जो चार्जिंग हो सकता है हंड्रेड परसेंट पे, ठीक है, बट कुछ परसेंट एक यहाँ पे खाली है, तो कितना परसेंटेज अवेलेबल है चार्ज होने का और रिलेटेड टू कितना उसका चार्जिंग कैपेसिटी, उसी को हम लोग डिफाइन करेंगे state of charging. That means हमारे पास अगर हम लोग एटी परसेंट चार्ज है बैटरी, ऐसा अगर हम लोग कहाँ पे कहते हैं, जब हमारी बैटरी में बैटरी होगी ये यहाँ तक फिल हो चुकी है, एटी परसेंट फिल हो चुकी है, इसी को हम लोग कहते हैं ना, यही यहाँ पे स्टेटमेंट में गिवन है, जितना अवेलेबल परसेंटेज चार्ज होने का बाकी ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे बाकी है चार्ज होने का, to the relative capacity, full capacity में कितना है हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, इसी को हम लोग कहते हैं स्टेट ऑफ चार्जिंग। देखते हैं इसका करेक्ट आंसर जो कि है आप हमारा option C. Okay, next question क्या है हमारा, as the temperature of a pure metal increases the product of its resistivity and its conductivity, तो ध्यान में रखिएगा वो कांस्टेंट रहती है। जैसे हमारा टेम्परेचर चेंज होता है प्योर मेटल का, जैसे हम लोग टेम्परेचर चेंज होता है, इंक्रीज होता है, तो उसका जो रेजिस्टिविटी और उसकी कंडक्टिविटी का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट रहता है। ये भी आपको ध्यान में रखने वाली बात है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। देखते हैं हमारा next question, find the current in the circuit given below. देखिए इस सर्किट में भी आपको कुछ चीज़ें एनालाइज करनी है कि हम लोग टोटल करंट निकालना है, तो that means हम लोग यहाँ पे आई करंट इसको निकालना है। ओके, इसको सबसे पहले एनालाइज करते हैं तो आपको क्या दिखता है, यहाँ पे तीन ओम्स नाइन ओम यहाँ पे सीरीज में है, फोर ओम एट ओम यहाँ पे सीरीज में है, और इसका जो लिंक है ये कम्प्लीटली एक ब्रांच जो है ये, ओके, ये सारे पैरेलल में दिख सकते हैं। तो आप इसको रिड्यूस करना चालू कर सकते हो। थ्री प्लस नाइन का कितना हो जाएगा, ट्वेल्व ओम्स का हो जाएगा। ओके, फोर प्लस एट कितना हो जाएगा, ट्वेल्व ओम्स का हो जाएगा। ट्वेल्व यहाँ पे भी आ गया इस ब्रांच का, यहाँ पे भी ट्वेल्व है, और इस केस में भी हमारा ट्वेल्व आ गया। तो मैंने आपको बताया था आप इसको सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप ऐसा भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, twelve into twelve upon twelve plus twelve, ठीक है, इसका भी आप इसे सॉल्व कर सकते हो। बट इन दिस केस मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले, अगर आपके यहाँ पे तीनों भी रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्टेड है सेम वैल्यू के, तो आपको इसको सिंपली तीन से डिवाइड कर देना है, ठीक है। तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाय थ्री करते तो you will get four ohms. Okay, इस केस में यहाँ पे एक कंप्लीट इसका एक सर्किट कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। इसको रिड्यूस करने के बाद ये यहाँ पे सिक्स ऐसे कैसे रहेगा, ठीक है, और यहाँ पे आपका फोर ओम्स का रेजिस्टेंस आ जाएगा।
ठीक है, देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा, सो that आपको आप इस चीज़ को समझ सको काफ़ी डिटेल में। ठीक है, मैं काफ़ी ध्यान से इस चीज़ आपको समझाने का ट्राई करता हूँ, फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। ठीक है, ये सिक्स ओम्स का और फोर ओम्स का रेजिस्टेंस यहाँ पे हमारे पास सीरीज में। ठीक है, तो हम लोग इसको एडअप कर देंगे, four plus six that is ten ohms. Voltage कितना है thirty, V is equals to I R, तो हमारे पास करंट निकालना है ओम्स लॉ से, तो वोल्टेज है हमारे पास थर्टी अपॉन रेजिस्टेंस कितना है ten, three amperes will be our final answer. Simple question था। ओके, उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए थ्री एम्पियर्स। देखिए सर्किट भले ही आपको बड़ा लगे बट आप उसको इजीली विद इन सेकंड्स आप सॉल्व कर सकते हो if you know the series parallel combination. Okay, देखते हैं हमारा next question. Temperature coefficient of resistance in a pure semiconductor is, temperature coefficient जो रहता है रेजिस्टेंस इन प्योर सेमीकंडक्टर में वो रहता है हमारा नेगेटिव, ध्यान में रखिएगा। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। इसके रिगार्डिंग मैंने एनटीसी वर्सेस पीटीसी में भी ये सारी चीज़ें आपको क्लियर की है। ओके, देखते हैं हमारा next question. Ideal current source have a zero internal resistance, infinite internal resistance, large value of EMF या फिर नन ऑफ the above. जो आइडियल करंट सोर्स रहता है हमारा, उस केस में हमारे पास internal infinite internal infinite resistance रहता है, इनफाइनाइट इंटरनल रेजिस्टेंस रहता है। ठीक है, आइडियल करंट सोर्स में। ठीक है, और अगर वोल्टेज सोर्स है तो वहाँ पे जीरो रहता है। ओके, ध्यान में रखिएगा। आइडियल करंट सोर्स को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं? An ideal current source has a infinite resistance, infinite resistance is equivalent to the zero conductance, so an ideal current source has a zero conductance, ध्यान में रखिएगा। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, infinite internal resistance. Next question है, calculate the maximum safe current that can pass through a 1.8 kilo ohm resistance rated at 0.5 watt. Maximum safe value of current हमें 1.8 किलो ओम के रेजिस्टेंस में से पास पास करना है, जिसका वाटेज रेटिंग 0.5 वाट। ओके, तो कितना हम लोग मैक्सिमम करंट उसमें से पास कर सकते हैं। तो सेम फार्मूला आपको यहाँ पे रखना है, P is equal to I square R. Okay, तो इस केस में हमारे पास P rated कितना है, 5.5 वाट है। ओके, और R कितना है हमारे पास, वो है हमारे पास 1.8 किलो ओम्स। ओके, तो इस केस में हम हम इसको सॉल्व करते हैं, तो which will be R is equals to 1.8 kilo ohm से, तो हम लोग इसको 1800 भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो आई स्क्वायर आर अगर हम लोग निकालते हैं तो यहाँ पे मैक्सिमम सेफ करंट पूछा है हमें, तो आई स्क्वायर आर को हम लोग कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, I square will be equals to P rated upon resistance कितना है हमारे पास, वो हम यहाँ पे लिख लेंगे। पी रेटेड कितना है 0.5 वाट और रेजिस्टेंस कितना है 1800 वाट। ओके, तो यहाँ पे आई क्या हो जाएगा, under root of 0.5 watt upon 1800। इसको सॉल्व करते तो you will get a 16 milli ampere as the final answer. Okay, simple सा क्वेश्चन था, एक ही फार्मूला पे डिपेंडेंट था, वो है P is equal to I square R. That means हमारा पावर लॉस का जो फार्मूला है हमने निकाला। यहाँ पे मैक्सिमम सेफ करंट हमें यहाँ पे निकालना था, तो आई की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल ली। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है question number 69। According to the Kirchhoff's current law KCL, an algebraic sum of the current all of all branches passing through a junction is always equals to. According to the KCL, algebraic sum of current of all branches passing through a junction is always zero. ध्यान में रखिएगा, KCL का ये स्टेटमेंट ये ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं हमारा next question, find the total current in the circuit shown below. इस टाइप के क्वेश्चंस आपको UPPCL JE में काफ़ी बार देखने को मिल सकते हैं। मैंने भी ये चीज़ एनालाइज किया। हालांकि SSC JE का जो हमने Previous Year Question Paper देखा था उसमें वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस थे, बट इस केस में यहाँ पे करंट सॉल्विंग, ये जो सर्किट रिडक्शन और KVL KCL से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। ओके, तो इस केस में हमें हमारे पास टोटल रेजिस्टेंस निकालना है, टोटल करंट निकालना है सॉरी। तो सेम वैल्यू सेम हमने यहाँ पे निकाला था अभी 4 ओम्स और 8 ओम्स, यहाँ पे इसका जो रेजिस्टेंस हो जाएगा वो हो जाएगा 12 ओम्स का। 12 ओम्स का भी यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है पैरेलल में, ये दोनों भी लिंक्स, दोनों भी ब्रांचेस, ठीक है, यहाँ पे ये और ये, ठीक है। इस केस में रेजिस्टेंस भी सेम है तो हम लोग उसको डिवाइड करेंगे दो से, क्योंकि दो अलग अलग ब्रांचेस है, ठीक है, ये एक और ये एक, तो 12 बाय 2 will be 6। तो हमारे पास सर्किट कुछ रिड्यूस हो जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये हमारे पास सोर्स आ गया 6 ओम का, 6 ओम का यहाँ पे रेजिस्टेंस आ गया, ठीक है। तो इस केस में 6 प्लस 6 कितना हो जाएगा 12, और यहाँ पे सप्लाई कितना 12 वोल्ट, तो हमारे पास करंट कितना आ जाएगा 12 upon 12 which will be 1 ampere. Simple है। देखिए मैं फर्स्ट क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर रहा हूँ क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, 50 क्वेश्चंस एक सेशन में ट्राई करता हूँ मैं कि आपको समझ में आ सके, ठीक है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन मिस हो जाता है तो आप सेशन को रिवाइंड करके भी देख सकते हो, या फिर कमेंट बॉक्स में अगर आपको फर्दर डाउट है तो प्लीज़ मुझे पूछिएगा। ओके, तो उसका करेक्ट आंसर है option B. The next question is filament lamp of a 240 volt 60 watt general rating. If the switch is switched on at a temperature of 20 degree centigrade at a supply of 240 volt, it takes an initial current of 2.5 amperes. If the temperature coefficient of 20 degree Celsius is 0.05 degree centigrade, what will be approximate temperature of filament? यहाँ पे इसमें हमारे पास अप्रोक्सीमेट टेम्परेचर ऑफ फिलामेंट पूछा है इस केस में, ठीक है। तो जो सेम हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया था, R T will be equals to R naught into 1 plus alpha del T, इस फार्मूला से हमें इसका रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा, फाइनल रेजिस्टेंस, और हमारे पास पावर रेटिंग भी निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग उसका पावर रेटिंग निकाल लेते हैं, P rated which will be equals to V square upon R. तो इस केस में we square कितना है, 240 है, ओके, अपॉन रेजिस्टेंस कितना है इसका, यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस ही फाइंड आउट करना है, तो हम कुछ इस तरीके से लिखते थे, यहाँ पे रेजिस्टेंस आ जाना चाहिए और यहाँ पे पी रेटेड यहाँ पे नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो पी रेटेड कितना है, 60, ठीक है। तो ये हमने वैल्यू निकाली रेजिस्टेंस की, तो 240 इंटू, इसको सॉल्व करते हैं, 240 इंटू 240 अपॉन 60, ओके, तो फोर ज़ा, तो हमारे पास इसका 96 ओम्स इसका हमारे पास एक फाइनल रेजिस्टेंस आ जाएगा। 960 ओम्स यहाँ पे हमारे पास एक फाइनल रेजिस्टेंस आ जाएगा, जो कि हो गया हमारा आर टी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सारी values, R T will be equals to 960 ohms, okay, ये हमने निकाल लिया। और इस केस में जो हमारे पास इनिशियल करंट है, ठीक है, कितना है, 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे है, ठीक है, और सप्लाई वोल्टेज कितना है, 240 वोल्ट पे। तो इस केस में हम लोग are not भी निकाल लेंगे। Are not हमारा क्या हो जाएगा, 240 अपॉन 2.5। इस केस में करंट कितना है, 2.5 एम्पियर्स है, तो हमारे पास वैल्यूज़ कितना आ जाएगा यहाँ पे, हमारे पास 96 ओम्स इसका are not आ जाएगा। ये हमारा फाइनल रेजिस्टेंस और यहाँ पे हमारा इनिशियल रेजिस्टेंस 96 ओम्स का। मैंने आपको बताया था conductors, pure conductor, metal conductors जो रहते हैं उसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट पॉजिटिव रहता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास अल्फा कितना है, अल्फा भी गिवन है 0.005 डिग्री सेंटीग्रेड, ओके, ये भी हमारे पास इसका वैल्यूज गिवन है, ओके। तो इस केस में हमारे पास जो अगर हमने फॉर्मूला लिखा था R T equals to R naught into one plus alpha del T, okay, इसमें अगर आप सारी वैल्यूज पुट कर लेते हो, ओके, तो आपके पास जो डेल टी का वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा nine upon zero point zero zero five will be equals to eighteen hundred degree Celsius. ये इसका हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो बट इस केस में हमारे पास वैल्यूज़ क्या क्या गिवन है, यहाँ पे डेल टी वगैरह सारी वैल्यूज़ गिवन थी हमारे पास, तो उसका फाइनल आंसर है 1800 डिग्री सेल्सियस, तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ध्यान में रखिएगा। चलिए हम लोग देखते हैं हमारा next question. In the following diagram how much current is supplied by the battery. इस सर्किट में हमारे पास कितना करंट सप्लाई किया ये इस बैटरी ने, ये भी हमें निकालना है। That means हमें मेन करंट निकालना है, टोटल करंट निकालना है। तो यहाँ पे आप ये चीज़ नोटिस कर सकते हो कि ये जो सर्किट है सेम क्वेश्चन हमने अभी कुछ ही स्लाइड्स पहले, क्वेश्चन नंबर एग्जैक्ट मुझे याद नहीं, तो वो उसमें हमने सॉल्व किया था, ठीक है। जिसमें हमने क्या किया था, 2 ओम्स, 5 ओम्स और 6 ओम्स का जो हमारे पास एक डेल्टा में कनेक्शन था उसको हमने स्टार में कन्वर्ट करके इसका पहले मेन करंट निकालता। Then यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा था, वहाँ पे 3 ओम्स रेजिस्टेंस का करंट यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना था। बट यहाँ पे उन्होंने क्या पूछा, how much current supplied by the battery. देखिए सेम क्वेश्चन है, that means अगर आप ये भी नोटिस करते तो एक अगर क्वेश्चन सॉल्व कर ले वहाँ पे तो आप उसको दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने को देखने को मिल सकते हैं। कुछ इस टाइप के भी कभी कभी एग्जामिनर आपको गूगलीस आपको एग्जामिनेशन में दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास टोटल करंट कितना आया था, 2.149, ठीक है। तो 2.15 एम्पियर उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। सेम प्रोसीजर है, आप उसको जाके देख सकते हो, सेम हमने यहाँ पे करंट निकाला था। देन आपको याद होगा कि हमने 3 ओम्स का रेजिस्टेंस निकाला, 3 ओम रेजिस्टेंस में से हमारा जो करंट है उसको निकालने के लिए उसके अपोजिट के पैरेलल में से उसका जो ब्रांच था उसमें से हमने करंट लिया था और करंट डिवीजन रूल से हमने वो करंट निकाला था। बट इस केस में उतना कोई करने की जरूरत ही नहीं है, यहाँ पे सिर्फ आपको मेन करंट निकालना है। कितना करंट सप्लाई कर रहा है बैटरी 9 वोल्ट का, ये हमारा 2.15 एम्पियर्स, ठीक है। ये मेन करंट का वैल्यू था इसका, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो उसको कंप्लीटली सॉल्व कर ले, इसके हम लोग इसे यहाँ पे टाइम नहीं स्पेंड करते हैं। देखते हैं हमारा next question. In a material using a magnetic field of 1.75 into ten to power five ampere meter ampere per meter, magnetic flux density of a 0.125, 0.12, 0.2182 weber per meter square is produced. Calculate the permeability in micro, micro henry per meter, ठीक है। तो परमेबिलिटी हमें निकालना है। तो इस केस में हमारे पास म्यू का वैल्यू हो जाता है बी बाय एच, ओके। तो बी का, बी को हम लोग क्या कहते हैं, बी को हम लोग कहते हैं magnetic field density, magnetic field density, okay. और एच का वैल्यू क्या है, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। तो इस केस में हमारे पास बी का वैल्यू कितना है, जो कि 0.2182 वेबर पर मीटर स्क्वायर, ओके। और एच का वैल्यू है हमारे पास 1.75 into ten power five ampere turns per metre, okay. तो इस केस में आप म्यू का वैल्यू निकाल सकते हो इजीली, 0.2182 upon 1.75 into ten power five, तो इसका आप लोग का वैल्यू आ जाएगा one point one point two micro henry per metre, okay. Option D इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, analyse the diagram given below to find the electric current in a 5 ohms resistance, okay. 5 ohms resistance में से हमें यहाँ पे करंट फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इस केस में हम लोग यहाँ पे वोल्टेज गिवन है, करंट सोर्स गिवन है 6 एम्पियर्स का, हम लोग इसको नोडल एनालिसिस सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो नोड है, वी ए एंड वी बी पे। तो हमारे पास अगर वी बी का वैल्यू अगर हमें पता चल जाता है तो वह उसी से हम लोग करंट भी फाइंड आउट कर सकते हैं इसमें से, करेक्ट। वी बी का अगर यहाँ पे फाइंड आउट हो गया हमारे पास वोल्टेज, तो यहाँ पे इसका जो रेजिस्टेंस है 5 ओम्स रेजिस्टेंस, उसको हम लोग डिवाइड कर लेंगे, सो हमारे पास करंट भी इसका करंट का वैल्यू भी आ जाएगा। तो हम लोग नोडल एनालिसिस लगाते हैं पॉइंट वी बी पे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस सिक्स plus V B upon five इसका का resistance plus V B minus twelve ये वोल्टेज इसके रिस्पेक्टिव में अपॉन वन ओम्स ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे, okay, which will be equals to zero. ठीक है, तो इस केस में आपको वी बी का, वी बी के लिए कुछ इस तरीके से इक्वेशन आएगा, minus thirty plus V B plus five V B. देखिए काफ़ी बार मैं बहुत सारी जो इक्वेशन है मैं यहाँ पे सॉल्व करके आपको डायरेक्टली बता देता हूँ, बट आपको प्लीज़ उसको सॉल्व करके देखिएगा सो that आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो सके। ठीक है, अपॉन फाइव, तो वी बी का वैल्यू आ जाएगा हमारे पास, वो आ जाएगा हमारे पास फिफ्टीन वोल्ट। ओके, ये हमारे पास सिर्फ वोल्टेज आया फिफ्टीन वोल्ट। इसको हम अगर फाइव ओम से डिवाइड कर लेते हैं तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, that means हमारे पास करंट आ जाएगा V by R, okay, fifteen by three, fifteen by five तो थ्री ज़ा, तो दैट मीन्स ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, थ्री एम्पियर्स इसका करेक्ट आंसर है। ओके, देखते हैं हमारा next question, find the electric current at a four ohms resistance. देखिए सेम क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ये सेम क्वेश्चन आपको UPPCL JE में पूछे गए थे। ओके, तो इस केस में हमारे पास नोडल एनालिसिस से भी हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नोडल एनालिसिस से हम लोग प्रैक्टिस करके, प्रैक्टिस करके देख लेते हैं। तो इस केस में हम लोग यहाँ पे नोड ए मान लेते हैं और ये हो गया हमारा ग्राउंड नोड। ओके, तो V minus twenty upon ten plus, इस केस में हम लोग आप जो पॉइंट ए पे है वोल्टेज हम लोग इसको V assume कर रहे हैं, तो ध्यान में रखिएगा V minus twenty, okay, plus V upon four plus V plus twelve upon eight which will be equals to zero. Okay, तो इस केस में हमारे पास V आ जाएगा, V will be equals to twenty by nineteen. Okay, ये हमारे पास वोल्टेज आ गया। तो current in a four ohm से रेजिस्टेंस निकालना है तो हमें ट्वेंटी बाय नाइनटीन को हम लोग डिवाइड करना है फोर से। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा ट्वेंटी बाय सेवेंटी सिक्स आ जाएगा, तो विल बी उसका करेक्ट आंसर अगर हम लोग निकालते तो वो आ जाएगा हमारे पास zero point two six three amperes. देखिए ये सारे कन्वर्जन आई होप मैं अज्यूम करके चलता हूँ, आप इसको इजीली सॉल्व कर लेते हो। ठीक है, अगर आपको ये इसमें भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा सो that मैं ईच एंड एवरी स्टेप आपको सिखा सकूँ। But it is not possible कि मैं आपको हर एक स्टेप्स में आगे लेके जा सकूँ, क्योंकि सेशन का टाइम काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता है उस केस में। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा का, काफ़ी डुएबल से इक्वेशंस रहते हैं। ठीक है, तो उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option C, that mean zero point two six three amperes. Okay, which will be a current flowing through a four ohms resistance. four ohms resistance में से इतना करंट ये फ्लो होगा। ओके, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, Norton's theorem when applied to a DC circuit results in. अगर हम लोग नॉर्टन थ्योरम को डीसी सर्किट में अप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या हो जाता है, current source with a resistance in parallel. मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया नॉर्टन्स थ्योरम में अगर हम लोग डीसी सप्लाई में अप्लाई करते हैं तो इस केस में क्या होता है, करंट सोर्स रहता है हमारे पास I N और यहाँ पे रेजिस्टेंस रहता है पैरेलल में।
ठीक है, आर एन हम लोग जिसको कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं Norton's theorem. Current source in resistance with a resistance in parallel, यहाँ पे करंट सोर्स है I N और यहाँ पे रेजिस्टेंस हमारा पैरेलल में, तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखते हैं हमारा next question, conductivity is a reciprocal of resistivity. Simple सा आंसर है इसका, conductivity is reciprocal resistivity. Okay, option A इसका करेक्ट आंसर है। ये इस टाइप के क्वेश्चन हमने काफी बार डिस्कस कर लिए। Okay, the next question is the resistance of a silver conductance is 55 ohms at a 25 degree centigrade at us and 75.2 ohms at a 75 degree centigrade. आपको क्वेश्चन को एनालाइज करके देखना है। 55 ohms है 25 डिग्री सेल्सियस पे, 57.2 ohms है हमारे कितने डिग्री सेल्सियस पे, 75 डिग्री सेल्सियस पे। Find the resistance temperature coefficient RTC at 0 degree Celsius centigrade. हाँ, तो हमारे पास 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमें इसका 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमें टेम्परेचर कोएफिशिएंट निकालना है। ओके, दैट मीन्स हमें यहाँ पे अल्फा निकालना है। सेम हमने काफ़ी बार दो तीन क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी सॉल्व करा चुके हैं, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर यहाँ पे मार्क करके देता हूँ। अगर आपको इसको आपको इसको सॉल्व करना है, अगर आपको नहीं आता तो आता है तो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में डेफिनेटली इसका कंप्लीट एक सोल्यूशन प्रोवाइड करा दूंगा। ओके, क्योंकि यहाँ पे दो साइमल्टेनियस इक्वेशंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, मैं एक हिंट बता के दे रहा हूँ, आप इसको सॉल्व करके देखना है खुद से। उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 0.009 डिग्री सेंटीग्रेड। इसके पहले का क्वेश्चन हमारा स्किप हो गया, चलिए अब हम लोग उसको देखते हैं। ओके, ध्यान में रखिएगा यहाँ पे एनटीसी वर्सेस पीटीसी पे मैंने एक सेशन अपलोड किया था कुछ ही दिनों पहले, आप ही के रिक्वेस्ट से, तो उसको जाके आप यहाँ पे आई बटन पे उसको देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सा सेशन है, इसमें मैंने क्वेश्चन आपको कंसेप्ट भी डिस्कस किए है। ओके, जो उसका प्रीवियस क्वेश्चन था हमारा जो स्किप हो गया, वो क्वेश्चन है a dielectric material must be, dielectric materials should be resistance, insulator, good conductor या फिर सेमीकंडक्टर। तो ध्यान में रखिएगा dielectric material should be insulator, option B इसका करेक्ट आंसर है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि question number 80। In this case the opposition to the flow of leakage current is called as, इसका करेक्ट आंसर है leakage resistance. Opposition to the flow of leakage current is known as a leakage resistance. Leakage resistance ही हमारा अपोज करता है लीकेज करंट को फ्लो करने के लिए। ठीक है, तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। देखते हैं हमारा next question, question number 81। The conduction takes place when the electron jumps from forbidden band to the valence band. तो जो हमारा कंडक्शन रहता है, ठीक है, तो कंडक्शन बैंड है हमारा, कुछ इस तरीके से हमको इलेक्ट्रॉनिक्स में हमने पढ़ा था। तो कंडक्शन हमारा कब होता है, जब हमारा valence band to conduction band में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स जंप करते हैं। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। देखते हैं हमारा next question, Ohm's law does not apply. Ohm's law किस पे अप्लाई नहीं करता है, वो हमारा वैक्यूम ट्यूब पे अप्लाई नहीं करता, बाकी तीनों पे ये अप्लाई करता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, काफ़ी सिंपल से क्वेश्चन है, इसलिए हम लोग इसको जल्दी से देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, insulation resistance is defined as the opposition to the flow of, insulation resistance is defined as the opposition to the flow of leakage current. Same question यहाँ पे देखने को मिला है हमें, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है।
Electrolyte of an lead acid battery is formly by adding is formed by adding electrolyte जो है हमारा लीड एसिड बैटरी का हम लोग कैसे फॉर्म करते हैं, हम उसमें sulphuric acid water sulphuric acid हम लोग ऐड करते हैं वाटर में, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। देखते हैं हमारा next question. In the diagram below what is the electric current in the three ohms resistance. Three ohms resistance में से हमें करंट यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो इस केस में हमारे पास ध्यान में रखना होगा जो वोल्टेज कितना है इसके अक्रॉस ट्वेल्व वोल्ट है, यहाँ पे डायरेक्टली अप्लाइड है, ठीक है। तो इस केस में हम लोग सिंपल उसको ट्वेल्व बाय थ्री ओम्स करते हैं तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगा फोर एम्पियर। उसको कोई सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं। यही पे हमारा बताया थ्री ओम्स का रेजिस्टेंस में से करंट हमको पूछा है, तो हम लोग हमारे पास हमारे पास जितना उसका वैल्यू है वोल्टेज हम लोग उसको डिवाइड कर लेंगे, तो उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, देखते हैं हमारा next question. Insulation resistance of a straight cable is insulation resistance of a straight cable is inversely proportional to the length of cable. Okay, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ध्यान में रखिएगा। और इसका फॉर्मूला भी मैं आपको बता देता हूँ सो that आपको उसको ध्यान में रख सकते हो। R is equal to rho upon twice pi L natural log R two by R one. Okay, R two by R one क्या होता है? आर टू जो होता है वो होता है हमारा radius of outer layer of cable, ठीक है, और आर वन क्या होता है? Radius of conductor. R two by R one, rho upon twice pi L natural log of R two by R one, ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर है inversely proportional to the length of a cable, ध्यान में रखिएगा। इंसुलेशन रेजिस्टेंस, ये हमारा इंसुलेशन रेजिस्टेंस, ये हमारा किससे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है? ये हमारा लेंथ से है, ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे इंसुलेशन रेजिस्टेंस पूछा है, आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। हमारा जो नॉर्मल फॉर्मूला है रेजिस्टेंस का रो एल बाय ए, यहाँ पे अगर आप डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करोगे तो यहाँ पे गलत हो जाएगा। ये भी पॉइंट मैं आपको यहाँ पे मेंशन करके बता रहा हूँ, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन नंबर 87। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? If the resistance follow Ohm's law what is called. अगर हमारे पास रेजिस्टेंस जो है हमारा ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं तो उस केस में हमें उसको क्या कहते हैं? लीनियर रेजिस्टर, ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The next question is the main reason for using constantan wire for making standard resistance is. Constantan wire हम लोग स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस को स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस को बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो इस केस में हमारा क्यों हम लोग वही यूज़ करते हैं कॉन्स्टेंटाइन वायर, तो इस केस में आपको ध्यान में रखना होगा उसका जो small temperature coefficient of resistance रहता है, negligibly small temperature coefficient of resistance, that means ये हमारा टेम्परेचर से वेरी नहीं करता है रेजिस्टेंस। तो अगर मान लो ये एक रेजिस्टेंस है आपके पास, ठीक है, या अगर आपने नॉर्मल वायर्स का अगर यूज़ कर लिया कॉपर या फिर कोई दूसरे इसका, तो आपको तो पता ही है कि ये पीटीसी रहता है, that means positive temperature coefficient रहता है। तो मान लो इस सर्किट में अगर आपका टेम्परेचर बढ़ता है तो उस केस में हमारा रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगा। तो उसका जो एक्चुअल वैल्यू, जैसे ये मान लो 4.7 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस तो बढ़ जाएगा, तो उससे डिपेंडेंट जो हमारा सर्किट का ऑपरेशन है वो भी चेंज हो जाएगा। तो हमें क्या करना है कि उसका जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस है वो हमारा निग्लिजिबली स्मॉल रहना चाहिए, तो सो दैट हमारा टेम्परेचर कितना भी बढ़े तो हमारा रेजिस्टेंस पे उस पर ज़्यादा फर्क नहीं आए। तो इसलिए ये कॉन्स्टेंटाइन ऐसा मटेरियल है जो उसका रहता है small temperature coefficient of resistance. तो इस केस में हम लोग वो एज अ स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस को बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। तो ध्यान में रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। लॉजिकल क्वेश्चन था ये। ओके, देखते हैं हमारा next question. Electrical resistance provide dash for the flow of electric current. Electrical resistance provide dash, that means electrical resistance provide opposition to the flow of current. Simple है, ओम्स लॉ का बेस्ड ये स्टेटमेंट था। Electrical resistance provide opposition to the flow of current. ये जो हमारा रेजिस्टेंस है, ये इसमें से जो करंट फ्लो होता है इसको अपोज करता है, इसका स्टेटमेंट का आंसर था इससे। Next question is, if we were to replace the following circuit with a simple circuit that has a voltage source and a resistance, then what will be the value of that resistance? इसी को भी हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो इस केस में हमारे पास टू ओम्स एट ओम्स का हमारे पास यहाँ पे क्या क्वेश्चन में पूछा है, सबसे पहले वो हम लोग जान लेते हैं। हमारे पास यहाँ पे एक सिंपल एक वोल्टेज सोर्स और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, ये वोल्टेज सोर्स और इसको कंप्लीट हम लोगों को रिजॉल्व करना है एक रेजिस्टेंस में, तो वो सर्किट कैसा आएगा। तो उस केस में हमारे पास जो फाइनल रेजिस्टेंस कितना आएगा वो हमें यहाँ पे पूछा है। ओके, तो ध्यान में रखिएगा टू ओम्स प्लस टेन ओम्स का एक सीरीज में, तो हम लोग उसको एज अ सेम टेन ओम्स का रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो ये टेन ओम्स का, ये टेन ओम्स का हमारे पास कितना रेजिस्टेंस आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे पास फाइव ओम का। ठीक है, फाइव ओम का मैंने अभी आपको बताया था, अगर ये टेन ओम्स प्लस ये टेन ओम्स का रेजिस्टेंस आपका पैरेलल में, दोनों की वैल्यू सेम है, तो आप इसको सिंपली डिवाइड कर लो टेन ओम को, फाइव ओम्स उसका वैल्यू आ जाएगा। तो इस केस में हमारे पास ये वन ओम का आ जाएगा और यहाँ पे फाइव ओम का आ जाएगा। ठीक है, ये एज इट इज़ रहेगा। ठीक है, फोर ओम्स, यहाँ पे ट्वेल्व ओम्स का, ठीक है, ये वन ओम्स का, कुछ इस तरीके से। तो ये वन और ये जो फाइव है आया हमारा, ये हमारा हो जाएगा पैरेलल सीरीज में, तो उसका वैल्यू आ जाएगा सिक्स ओम्स प्लस ये सिक्स ओम ये ऐसा आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, और ये और ये पैरेलल में, तो six into four upon six plus four कितना हो जाएगा। बट यहाँ पे एक नोटिस करने वाली बात है कि अगर आपका ये जो सिक्स ओम का रेजिस्टेंस आया यहाँ पे, यहाँ पे मैं मार्क करके रख देता हूँ, देखिए ट्वेल्व ओम, सिक्स ओम और ये फोर ओम्स, ये भी तीनों भी पैरेलल में। तो इस केस में आपको इसमें इसका जो वैल्यू है वो एक डेसिमल में एक फ्रैक्शन के फॉर्म में आ जाएगा। बट इस केस में आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैं इरेज कर देता हूँ इसको और यहाँ पे समझा देता हूँ क्वेश्चंस को अप्रोच कैसे किया जाए इस केस में। ठीक है, सो दैट आपकी जो वैल्यूज है वो ईजिली आ सके। तो हम लोग ये ट्वेल्व ओम और ये सिक्स ओम को हम लोग पहले पैरेलल में ले लेते हैं, twelve into six upon twelve plus six. ठीक है, तो इसका जो वैल्यू आ जाएगा हमारे पास तो आ जाएगा फोर ओम्स। ठीक है, तो फोर ओम्स ये इन दोनों का इक्विवेलेंट आ जाएगा, प्लस हम लोग इसको और फोर ओम्स के साथ पैरेलल कर रहे हैं, तो फोर प्लस फोर तो इस केस में क्या हो जाएगा, ये 12 ओम्स और ये 6 ओम्स का हमारे पास पैरेलल आ जाएगा, जो आ जाएगा हमारे पास 4 ओम्स, और ये ऑलरेडी हमारे पास एक 4 ओम्स है। दैट मीन्स हमारे पास अगर ये दो 4 ओम्स के रेजिस्टेंस पैरेलल में है इक्वल वैल्यू के, तो उसका फाइनल रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, 2 ओम्स, ठीक है। तो हमारे पास ये 1 ओम छोड़ के इस कंप्लीट रेजिस्टेंस का जो वैल्यू आ जाएगा ये आ जाएगा हमारे पास 2 ओम्स का, ठीक है, और ये हमारे पास आ जाएगा 1 ओम्स का, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे सप्लाई है 3 वोल्ट्स का, तो इस केस में 1 प्लस 2 कितना हो जाएगा, 3 ओम्स का इसका फाइनल रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो हमारे पास एक सर्किट में हम लोग इसको फाइनली कैसे ड्रॉ करते हैं, कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये हमारे पास सप्लाई है 3 वोल्ट का, रेजिस्टेंस कितना है 3 ओम्स का, तो हमारे पास रेजिस्टेंस ही पूछा है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, कुछ इस तरीके से हमने अप्रोच किया था क्वेश्चंस को कि हमने 2 ओम्स 8 ओम्स को पैरेलल कर लिया, तो हमारे पास 10 ओम्स का यहाँ पे एक रेजिस्टेंस आ गया, 10 प्लस ये 10 पैरेलल में थे तो हमने इसका 5 ओम्स का एक यहाँ पर रेजिस्टेंस में लगा दिया, 5 प्लस ये 1 ओम्स कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारे पास 6 ओम। तो यहाँ पे हमारे पास आया था 6 ओम का, ठीक है। यहाँ पे मैं मिटा देता हूँ, फिर से आपको समझा देता हूँ। ओके, ये आप सारी चीज़ें भूल जाओ, ठीक है। 6 ओम का यहाँ पे एक रेजिस्टेंस आ गया, तो, तो हमने ये 6 और ये 4 को ना लेते हुए हमने 6 प्लस 12 को लिया, सो that हमारे पास 4 का आ जाएगा यहाँ पे रेजिस्टेंस, तो ये सारी चीज़ें एलिमिनेट हो जाएंगी। तो 4 ओम और ये 4 ओम यहाँ पे पैरेलल में थे, तो हमने उसको डिवाइड कर लिया 2 को, 4 ओम को, तो हमारे पास उसका फाइनल रेजिस्टेंस आ गया 2 ओम्स का, ठीक है। ये सर्किट यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। ओके, तो 1 प्लस 2 ओम्स का हमारे पास आ गया 3 ohms, is the final answer, option D is the correct answer. देखते हैं next question, complete the cell reaction on the positive electrode for the nickel cadmium battery. Nickel cadmium battery का ये सेल रिएक्शन पूछा है, तो उसका करेक्ट आंसर मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, वो है ऑप्शन डी। ये completely chemical reaction based question है, ठीक है। Next question is which of the following statement is true? A 200 kilo ohms is equivalent to the 2 mega ohms. An electric insulator has a highest resistance. An ammeter has a low resistance and must be connected in parallel with the circuit. Okay, इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट हमें पूछा है। Circuit current, electric current is measured in a volt, तो ये तो ऑब्वियसली गलत है, ठीक है। ये ऑप्शन सी भी इसका गलत है, ammeter has a low resistance and must be connected in parallel with the circuit, ये भी गलत है। और 2 kilo ohms resistance equals to 2 mega, ये भी गलत है। ध्यान में रखिएगा इसका ऑप्शन करेक्ट क्या है, electric insulator has a highest resistance. अभी हमने क्वेश्चन में देखा था इलेक्ट्रिक इंसुलेटर का हमारा जो रेजिस्टेंस रहता है वो रहता है हमारा हाई, तो ऑप्शन बी एक करेक्ट स्टेटमेंट है इन चार ऑप्शंस में से। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the electric current in the 4 ohms resistance of the following diagram. 4 ohms resistance में से हमें यहाँ पे करंट फाइंड आउट करना है। ओके, तो सेम क्वेश्चंस को आप देख सकते हो, सेम सर्किट है। ओके, 2 ओम्स, 5 ओम्स और 6 ओम, अगर आप रिकॉल करते तो इन्होंने सेम क्वेश्चन दिया है, यहाँ पे तीन अलग अलग वैल्यूज दे दी। ओके, सबसे पहले हमें क्या पूछ लिया, सबसे पहले यहाँ पे 3 ओम्स का करंट यहाँ पे हमें पूछा था।
देन हमारे पास ये मेन करंट कितना होगा, दैट में अभी आप रिकॉल कर सकते हो 9 वोल्ट का जो बैटरी है वो कितना सप्लाई कर रहा है करंट, ये हमें पूछा था, तो हमें यहाँ आई वैल्यू निकाल लिया। अभी हमारे पास क्या कर रहा है, ये 4 ओम्स का रेजिस्टेंस पूछा है। सेम क्वेश्चन को आपको रिकॉल करना है, मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करके बता देता हूँ सिंपल, ठीक है। अगर हमने इसको रिजॉल्व कर लिया तो हमारे पास जो आई का वैल्यू आया था वो आया था, अभी भी मुझे याद है 2.149 एम्पियर्स, ये हमारा आई का वैल्यू आया था, ओके। और इस केस में हमने इसका जो पैरेलल सर्किट, दो पैरेलल लाइन्स आ गए थे कुछ इस तरीके से, ठीक है, ओके। ये सर्किट में एक ऐसा फाइनल आ गया था इसमें। तो इसकी वैल्यूज़ में आपको बताते तो अगर आपको इसको सॉल्व करना है तो ten by thirteen, twelve by thirteen, thirty by thirteen, और इस केस में था 3 ओम्स और यहाँ पे 4 ओम्स और यहाँ पे हमारा फाइनली 1 ओम्स का रेजिस्टेंस प्लस यहाँ पे बैटरी थी कनेक्टेड, ठीक है। तो यहाँ पे इस ब्रांच में का करंट निकालना है तो हमारे पास total ampere, total current given है इस ब्रांच का, ये मेन करंट गिवन है, तो हमारे पास करंट डिवीजन रूल से इसका रेजिस्टेंस अपॉन टोटल रेजिस्टेंस हमको निकालना है into multiplied by this current, ठीक है। तो इसी को हम लोग उसको सॉल्व कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, आई टू विल बी, यहाँ पे करंट जो फ्लो हो रहा है वो आई टू हो रहा है, I two will be three point nine two upon three point nine two plus six point three one, इसका फाइनल रेजिस्टेंस है, इंटू टू पॉइंट वन फोर nine, तो आपको इसका वैल्यू मिलेगा zero point eight two four amperes, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। देखिए आपने अगर ये एक क्वेश्चन सॉल्व कर लिया था, अगर अपने पेपर को एनालाइज किया रहता, फर्स्ट जो इनिशियल टाइम रहता है हमारे पास टेक्निकल पेपर्स में, तो हम लोग इंस्टेंटली 2 मिनट के अंदर पेपर को एनालाइज करते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे गए। सेम टाइप के अगर आपको दिखते हैं तो आप लॉजिकली इसको सॉल्व कर सकते हो, अटेम्प्ट कर सकते हो। एक क्वेश्चन से आपके 3 क्वेश्चन बन गए, ओके। तो इसका करेक्ट आंसर है option B. Next question is resistance decreases with increase in a temperature is a property exhibited by which of the following material. Resistance हमारा बढ़ता है, कब बढ़ता है? Resistance with increase in a temperature is a property exhibited by which of the following material. तो ध्यान में रखिएगा कार्बन इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। ये एक नॉन मेटल है और रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है increase with increase in a temperature, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। अभी मैंने आपको बताया था कॉन्स्टेंटाइन ये ऐसा मटेरियल जिसका negligible temperature coefficient of resistance रहता है, ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन डी अगर यहाँ पे निग्लिजिबल टेम्परेचर कोएफिशिएंट रहता है तो उसका करेक्ट आंसर होता है, बट इन दिस केस यहाँ पे रेजिस्टेंस यहाँ पे कार्बन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दैट मीन्स इसका जो टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस कम होता है, और ये आपको पता है कार्बन एक नॉन मेटल भी है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। In nickel cadmium cells the electrolyte is a mixture of potassium chloride, deionized water, potassium hydroxide and deionized water, sulfuric acid and water, potassium peroxide and deionized water. तो निकल कैडमियम सेल्स में जो इलेक्ट्रोलाइट का होता है वो एक मिक्सचर रहता है potassium hydroxide and deionized water, okay, option B इसका करेक्ट आंसर है।
Next question is what is the resistance of a wire of a length 100 meters, uniform cross section area of 0.01 mm square and a resistivity of 60 microohms centimeters. ठीक है, तो इस केस में हमारे पास एक फॉर्मूला है R is equals to rho L by A, इसी में हमने सारे वैल्यूज पुट करने हैं और यहाँ पे हमको आंसर निकालना है। ओके, तो इस केस में हमारे पास आर क्या आ जाएगा, सिक्सटी इंटू, ये सारे में कन्वर्ट करके यहाँ पे फाइनल आंसर बता रहा हूँ, sixty into ten power minus six into zero point zero one into hundred upon zero point zero one into ten power minus six. ठीक है, तो इसको आप सॉल्व करते हैं तो you will get six thousand ohms as the final answer. Option A will be correct answer in this case. Okay, R is equals to rho L by A, यही हमें फॉर्मूला पता है, इसी से हमने ये सारे वैल्यूज पुट कर दिए। ओके, तो यहाँ पे रो की भी वैल्यू पता है सिक्सटी माइक्रोम, इसलिए हम लोग sixty into ten power minus six किया। ओके, और ये सारी वैल्यूज हमने सब्सटीट्यूट कर ली। यहाँ पे एरिया कितना है, zero point zero one M M square, तो हमने इसको मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर दिया, इसलिए हमने टेन पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई किया इस केस में। ओके, तो ये सारी वैल्यूज आपको कन्वर्ट करके इसका करेक्ट आंसर फाइंड आउट करना है। लेंथ भी हमारे पास गिवन है हंड्रेड मीटर्स का। ओके, तो ये हमने इसका वैल्यू निकाल लिया। तो यहाँ पे आप नोट कर सकते हो sixteen to ten power minus six into zero point zero one, यहाँ पे हमने कैसे, अगर आप यहाँ पे भी डाउट आ रहा है तो ध्यान में रखिएगा, जो हमारे पास रो है, रो क्या है सिक्सटी माइक्रो ओम सेंटीमीटर। तो अभी मैं आपको कंफ्यूज कर, कंफ्यूजन है वो क्लियर कर देता हूँ, सो that आप बाद में दिक्कत नहीं चाहेंगे। तो आपके पास सिक्सटी माइक्रो ओम्स सेंटीमीटर है, तो हम लोग इसको मीटर में कन्वर्ट करना है, तो कैसे लिखेंगे, sixty into ten raise power minus six micro को ओम्स में कन्वर्ट कर लिया, into zero point zero one ohm metres. ठीक है, ये यहाँ पे स्टेटमेंट, ये कंप्लीट रो का वैल्यू है, इंटू हंड्रेड अपॉन ये, तो उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, the specific resistance of a substance depend upon, specific resistance of a substance depends upon its kind of a material, कौन से टाइप का वो मटेरियल है उस पर हमारा स्पेसिफिक रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। देखते हैं हमारा next question, the voltage rating for the batteries is based on the, voltage rating क्या रहता है बैटरी का, किस पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है number of cells connected in a series. ठीक है, अगर ये नॉर्मल आपके पास 1.5 वोल्ट का एक सेल है, अगर आप जितने नंबर ऑफ सेल्स कनेक्ट करोगे सीरीज में तो आपका वोल्टेज कितना आएगा, यहाँ पे थ्री वोल्ट आएगा। That means हमने जितने नंबर ऑफ सेल्स सीरीज में कनेक्ट किया उससे के डिपेंडेंट हमारा उसका वोल्टेज बनेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, electromotive force in a circuit reduces the resistance of the circuit, reduces the potential difference, increases the resistance of the circuit या फिर maintains the potential difference. Electromotive force जो रहता है सर्किट में वो मेंटेन करता है पोटेंशियल डिफरेंस को। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं फिफ्टी क्वेश्चन, इसलिए मैं ट्राई करता हूँ कि हमेशा एक ही सेशन में वो सारे क्वेश्चंस कवर अप करा सकूँ, बट आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है कि इतने सारे हंड्रेड एंड फिफ्टी क्वेश्चंस को डिटेल में एक्सप्लेन करना और उसको याद करके उसके कॉन्सेप्ट्स को ध्यान में रखना, इसलिए मैं आपको पार्ट्स में आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करा देता हूँ। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। देखते हैं हमारा last question of this session. इसके बाद में काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है इस सेशन के लिए, ध्यान से देखिएगा। Find the resistance of a filament of a 60 watt lamp at a 230 volt supply at its working temperature. एक वर्किंग टेम्परेचर पे हमें उसका रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है, तो पी रेटेड हमें निकालना है, ठीक है। पी रेटेड हमारे पास एक पता फॉर्मूला है वी स्क्वायर अपॉन आर, इसी फॉर्मूले से हम लोग इस वैल्यू के इसमें सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं तो हमारे पास रेजिस्टेंस वैल्यू आ जाएगा। 230 वोल्टेज कितना है बस हमारे पास 230 इंटू 230 अपॉन हमारे पास पावर रेटेड कितना है 60 वाट। तो इसको आप सॉल्व कर लेते हो तो you will get 881.66 ohm as the final answer, that is final resistance of the filament. Option B will be correct answer in this case. ये थे सारे important questions of this session. देखिए नेक्स्ट सेशन के लिए मैं काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, इसका आपको मुझे ध्यान से डिटेल में आपको आंसर प्रोवाइड करना है कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन मैं आपको समझा देता हूँ। ये क्वेश्चन, क्वेश्चन का एक मुझे सेम टाइप ऑफ कमेंट मुझे इस सेशन में मिला था, ठीक है, जहाँ पे एक मुझे एक व्यूअर ने मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन पूछा था। सेम क्वेश्चन मैं आपको भी बताता हूँ कि आपकी उसके ऊपर क्या थॉट है, ये मुझे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। तो हमने recently NTC versus PTC session upload किया था, ये अगर आपने नहीं देखा तो उसको जाके देखिएगा, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। क्वेश्चन में अभी मैं आपको समझा देता हूँ। Considering a pure metal being a PTC, अगर हम लोग प्योर मेटल को हम लोग मानते हैं कि पीटीसी है, चूँकि रहता है वो पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट, जैसे कि हमारा उसका टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस भी बढ़ता है। तो अगर आप ये सोच के देखिएगा, अगर सर्किट में अगर if this is to happen in the case of fault, there is always an increase in the temperature, so the resistance should increase and should limit the increasing value of current, say the limit the say limit the fault current and protect the system, but this doesn't happen. ये क्वेश्चन मुझे कमेंट में पूछा था, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन लगा था, by the way appreciate that question comment. इस केस में आपने, मैं आपको क्वेश्चन में क्या मीनिंग है इसका सारांश बता देता हूँ कि अगर हमारे पास प्योर मेटल हम लोग यूज़ करते हैं कंडक्टर में, ठीक है, जिसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट रहता है पीटी से पॉजिटिव, अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस भी बढ़ता है। तो क्वेश्चन ऐसा है कि अगर हमारा रेजिस्टेंस भी बढ़ता है तो हमारा करंट कम होना चाहिए। तो अगर हमारे पास फॉल्ट है तो ऑब्वियसली आपको ध्यान में रखना होगा कि फॉल्ट के केस में क्या होता है, हमारा करंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए क्या कि हमारे पास, अगर हमारे पास रेजिस्टेंस भी बढ़ रहा होगा तो हमारा करंट लिमिट हो सके और हम लोगों का कोई प्रोटेक्शन सर्किट की ज़रूरत ना पड़े और हमारे पास ऑटोमेटिकली करंट लिमिट हो सके, बट ऐसा होता नहीं है। आपको इसको कंप्लीटली ध्यान से सोच के मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। आप इस स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि किस टाइप से उस क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है और किस टाइप का उसका आंसर होना चाहिए। तो सबसे बेस्ट कमेंट जो रहेंगे, सबसे फर्स्ट टू कमेंट्स, इसका मैं नाम में मेरे नेक्स्ट सेशन में आने वाले सेशन में लूँगा, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, आप इसको एक बार पढ़ के भी आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। मैंने ये चीज़ बताया कि अगर आपका कंडक्टर जो है यूज़ करते हैं वो पीटी से रहता है, पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट, तो हमारे फॉल्ट के केस में जो हमारे पास टेम्परेचर बढ़ता है तो हमारे पास रेजिस्टेंस जो है वो भी बढ़ना चाहिए, तो हमारा जो करंट है सिग्निफिकेंटली ड्रॉप होना चाहिए, बट ऐसा होता नहीं है, ध्यान में रखिएगा। ये क्यों नहीं होता है, ये इसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। सो आई होप आपको ये सेशन समझ में आया होगा। इस सेशन में कोई भी अगर आपको डाउट आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। आपको हमारा टेलीग्राम चैनल COACHIFY अंडरस्कोर ऑफिशियल और Electrical Engineering MCQs को ज्वाइन करना है PDF के लिए, और इस सेशन को आपको आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करना है। यहाँ पे रिसेंट सेशन आपको मेंशन कर रहे हैं और आपको यहाँ पे ध्यान में रखना होगा COACHIFY चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो और Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हो। So till the next time I will see you and have a nice day.